Hello and welcome to Testbook super coaching. पिछले दो तीन दिन से एक खबर काफी सर्कुलेट हो रही है, काफी चर्चा में है, और वो ये है कि रेलवे में टीटीई की जो है वो वैकेंसी आने वाली है। तो क्या रेलवे में टीटी की वैकेंसी आने टीटीई की वैकेंसी जो है वो आने वाली है? अगर आने वाली तो कितनी वैकेंसीज हैं, क्या सच्चाई है इस खबर में, सारी चीजें जो है वो हम इस वीडियो में, इस सेशन में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जितने भी लोग इस वीडियो को देखना शुरू कर चुके हैं, भाई लोगों सभी एक बार सेशन को शेयर कर दें ताकि आपके जो बाकी दोस्त वगैरह उन तक ये सेशन, ये वीडियो पहुंच सके और उनके मन में अगर कोई डाउट हो, कोई कंफ्यूजन हो तो वो पूरा हो जाए, ठीक है, दूर हो जाए मतलब, ठीक है। तो अब जानते हैं, देखिए ये जो है इस तरह के न्यूज़पेपर जो है उसकी कटिंग चल रही है। रेलवे देश भर में डेढ़ लाख पदों पर भर्ती करेगा, तीन लाख पद खाली। इसमें ये यहाँ पर जो है ये अलग अलग तरह से खबर चल रही है, ठीक है। रेलवे में फिलहाल टीटी के सतहत्तर सौ चौरासी पद खाली पड़े हुए हैं, बिल्कुल सही बात है भाई। और रेलवे में इस समय 2.94 लाख ओवरऑल पोस्ट खाली है, बिल्कुल सच है, ठीक है। यह जानकारी लोकसभा में रेल मंत्री ने दी थी। 16 जोनल रेलवे में टीटी के खाली पदों की जानकारी मांगी गई थी। इसमें सबसे ज्यादा ग्यारह छह पद उत्तर रेलवे में खाली हैं, उत्तर मध्य में नौ सौ बयासी, पूर्व रेलवे में सात सौ अठासी, दक्षिण मध्य में सात सौ छियालीस पद खाली हैं। तो टोटल 7784 जो है पद खाली हैं। पूरी खबर क्या आती है, रेलवे अगले पांच महीने के भीतर यानी अप्रैल 2023, यानी ये खबर पिछले साल अक्टूबर नवंबर की है, लेकिन अभी ये नई खबर के तौर पे भी चल रही है, अलग अलग जगह पर नई खबर में मिल जाता है, ठीक है। ये बात बिल्कुल सच है, रेलवे में जो है 2.94 लाख पद जो है वो खाली हैं, ये बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर रेलवे में इस साल वैकेंसी आने वाली है, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। रेलवे में वैकेंसी आने वाली है और बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज जो है वो यहाँ पर आने वाली हैं, ठीक है। अच्छी खासी वैकेंसीज जो है वो आपकी आने वाली हैं। अब देखिए आपका जो रिसेंट जो नोटिफिकेशन, मतलब जो प्रेजेंट में जो आपके नोटिफिकेशंस आए हुए थे उन पे देखिए जरा, आपका आपके जो ग्रुप डी वगैरह के हैं ये सारे एग्जाम जो है मार्च अप्रैल तक खत्म हो जाएंगे, ठीक है। मतलब अपॉइंटमेंट लेटर आपको मार्च में, अगले महीने तक अपॉइंटमेंट लेटर मिलना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो यानी कि आपका देखिए रेलवे में बहुत वैकेंसी जो है वो आई नहीं है पिछले सालों से, पिछले कुछ सालों से। 2019 में जो है एनटीपीसी ग्रुप डी आया था, उसके बाद कोई वैकेंसी नहीं आई है बड़ी। अप्रेंटिस वगैरह की बात अलग होती है, कोई बड़ी वैकेंसी नहीं आई है। अब देखिए यही चीज आपकी अक्टूबर की है, रेलवे में एक लाख से ज्यादा पदों, डेढ़ लाख से ज्यादा पदों पर भर्ती, ठीक है। इसमें सारी चीजें यहाँ पर कही गई थी। अब मैंने आपको बताया था कि रेलवे में जो है टीटी की भी तो ओवरऑल जो है 2.94 लाख पद खाली हैं, 2.94 लाख पद जो हैं वो रेलवे में खाली हैं। अब रेलवे में देखिए आपका टीटी की बहुत जरूरत होती है, टीटी की, तो आपके देखिए यहाँ पर जो है मार्च में ही सब कुछ खत्म हो जाएगा। अब रेलवे में टीटी का जो नोटिफिकेशन है वो आने वाला है, ये बिल्कुल सच है। रेलवे में टीटी का नोटिफिकेशन जो है वो आपको देखने को मिलेगा कब, अप्रैल से लेके मई के बीच में, अप्रैल से मई 2023 के बीच में जो है वो नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलने वाला है। तो इस दौरान जो है वो आपको एक नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है रेलवे की तरफ से। और इसमें वैकेंसीज कितनी आएंगी ये देखने वाली बात है। वैसे माना जा रहा है कि पद कितने खाली हैं ये डिपेंड करता है, 5000 के आसपास जो हैं वो वैकेंसीज यहाँ पर आ सकती हैं। 5000 अराउंड वैकेंसीज जो हैं वो आपको रेलवे में टीटी की देखने को मिल जाएंगी। नोटिफिकेशन आपका अप्रैल या मई में आ सकता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर बात की जाए तो जहां तक है 18 से 30 साल जो है वो एज लिमिट रखी जाएगी और टेंथ पास या ट्वेल्थ पास जो है क्वालिफिकेशन आपकी रहने वाली है। इसके अनुसार आपका जो है नोटिफिकेशन आएगा। वैकेंसी का नंबर 5000 तो मिनिमम है, अगर पूरा नहीं भी निकालते तो 5000 के आसपास जो है वैकेंसीज रहेंगी। अगर सही से निकालते हैं, पूरी निकाल देते हैं तो 7000 प्लस वैकेंसीज जो है वो आपकी आ सकती है। 7000 से ऊपर वैकेंसीज जो है वो आपको देखने को मिल सकती हैं। अराउंड 7000 वैकेंसीज जो है वो आपकी रहेंगी। सैलरी की अगर बात करेंगे टीटी में कितनी रहती है, 1900 ग्रेड पे में आते हैं। 1900 ग्रेड पे में क्या रहता है आपका, 19900 बेसिक पे रहती है। सबसे स्टार्टिंग कब से होती है, 1800 ग्रेड पे से, यानी 18000 बेसिक पे। तो 19900 अगर बेसिक पे रहेगी तो इसमें अभी प्रेजेंट में जो डीए है वो 38% मिल रहा है, इसमें आपको 38% डीए मिलेगा। फिर आपकी पोस्टिंग की लोकेशन के हिसाब से आपको एचआरए मिल जाता है। जैसे अगर आप बड़े शहरों में जाएंगे ना, दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, चेन्नई हो गया, तो यहाँ पर आपको 27% की रेट से एचआरए मिलता है। यानी अगर आपकी बेसिक 100 रुपए है तो 27 रुपए एचआरए हो गया, ठीक है। फिर थोड़े छोटे शहरों में अगर आप जाते हैं तो वहां पर एचआरए का रेट 18% हो जाता है और बिल्कुल छोटे शहरों में अगर आप जाते हैं तो वहां पर 9% के रेट से एचआरए मिलता है। तो 19,900 बेसिक पे की जो ग्रॉस सैलरी है वो पहुंचती है चौंतीस पैंतीस हज़ार के हिसाब के आसपास पहुंच जाती है। और आपको पता है कि रेलवे है या सेंट्रल गवर्नमेंट है, इसमें अलग से अलाउंसेस बहुत सारे मिलते हैं। तो हमारे इस सेशन का कंक्लूजन क्या है, जो टीटी की नोटिफिकेशन को लेकर खबरें चल रही हैं उसमें सच्चाई है, क्योंकि रेलवे ने आखिरी जो बड़ा नोटिफिकेशन है वो 2019 में निकाला था फरवरी के महीने में, ग्रुप डी और एनटीपीसी का। हर साल रेलवे में 45,000 एम्प्लॉय रिटायर हो जाते हैं, तो पिछले 4 सालों में लगभग पौने दो लाख एम्प्लॉय तो रिटायर हो चुके हैं। और 10 लाख पदों पर जो भर्ती होनी है 1.5 साल के अंदर, जिसकी घोषणा पिछले साल माननीय प्रधानमंत्री जी ने की थी, और इस समय उसी पर जो है भर्ती मोड, मिशन मोड पर जो है भर्ती चल रही है, जिसका उदाहरण हमने एसएससी में देख लिया कि कितनी वैकेंसीज आ रही है इस समय। और रेलवे में जो आपका ग्रुप डी है वो भी बिल्कुल लास्ट के एक महीने का उसमें सब कुछ बचा हुआ है। अपॉइंटमेंट लेटर भी देखिए, अब मैंने आपको नोटिस दिखाया, तो अपॉइंटमेंट लेटर जो है आपको मार्च अप्रैल में मिल जाएंगे, तो वहां से आपकी वैकेंसीज आना शुरू हो जाएंगी। तो आप मान के चलिए कि मार्च में ना सही लेकिन अप्रैल में आपको जो है रेलवे में नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। और टीटी, एएलपी एंड टेक्नीशियन ये ऐसे नोटिफिकेशन है ये सबसे पहले आएंगे। तो टीटी का नोटिफिकेशन आने के चांसेस बिल्कुल हैं। यहाँ पर 7000 से ऊपर वैकेंसीज टीटी में आने वाली हैं अगले एक या दो महीने के अंदर, और इसके रजिस्ट्रेशन वगैरह स्टार्ट हो जाएंगे। फिर एग्जाम जो है आपका वो भी इसी साल हो जाएगा। बाकी हम जैसी कोई और ऑफिशियल अपडेट आती है वो आप तक पहुंचा देंगे। और तैयारी कैसे करनी है वो भी आपको बता देता हूं।
तो भाई जब सुपर कोचिंग है तो फिर तैयारी की टेंशन तो होनी नहीं चाहिए। रेलवे के लिए देखिए बढ़िया सुपर कोचिंग का ये आपको पास मिल रहा है एक टू एट्टी फोर रुपीज़ में छः महीने तक आप रेलवे की तैयारी कर सकते हैं इंडिया के बेस्ट सुपर टीचर्स के साथ पढ़कर। 2400 प्लस मॉक टेस्ट मिलते हैं, 10 प्लस कोर्सेज मिलते हैं सुपर टीचर्स के, 1000 प्लस लाइव क्लासेस मिलते हैं, 200 प्लस स्टडी नोट्स मिलते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये सब कुछ बहुत ही किफ़ायती रेट पर आपको मिलता है। सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन है टू एट्टी फोर रुपीज़ का, इसमें डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा। कूपन कोड आपको लगाना है ANURAG, A N U R A G, ये कूपन कोड लगाएंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ये देखिए 269 में आपको छह महीने का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है रेलवे सुपर कोचिंग का, तो इसमें एनरोल कीजिए और अभी से रेलवे की तैयारी शुरू कर दीजिए। तो चलिए अब सेशन को यहाँ पर खत्म करेंगे। आप लोग अपनी एग्जाम प्रिपरेशन और अपडेट के लिए सुपर कोचिंग के साथ बने रहिए।